हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त राजेश रंजन। और दोस्तों, मैं आज एक अपडेट निकल के आया है, एक समाचार, ताज़ा समाचार आया है, मैं आपके सामने लेकर आया हूं। वो है कि प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में नई नियमावली बन रही है, कुछ उससे संबंधित कुछ इसमें यहाँ पर न्यूज़ है, वो आप देख सकते हैं। इसमें लिखा गया है कि राज्य के प्राथमिक स्कूलों के शिक्षकों की नियुक्ति और प्रोन्नति नियमावली बदलेगी। प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में शिक्षकों के लिए तैयार होने वाली नियमावली अलग अलग होगी। प्राथमिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता में गठित कमेटी नियमावली में हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू व अन्य क्षेत्रीय भाषा बोलने वालों की संख्या के आधार पर अर्हता निर्धारित करेगी। जिस भाषा में बोलने वाले कम होंगे, उस विषय में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अर्हता कम होगी। इसका प्रावधान नई नियमावली में होगा। वहीं क्लास छः से आठ तक के लिए सामाजिक विज्ञान के पाठ्यक्रम तय किया जाएगा और नियुक्ति के लिए अर्हता भी निर्धारित की जाएगी। परीक्षा में हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी में भी सवाल पूछे जा सकेंगे। वर्तमान नियुक्ति नियमावली में टेट पास अभ्यर्थी, अभ्यर्थियों की मेधा के आधार पर सीधी नियुक्ति होगी। नई नियमावली में नियुक्ति के साथ साथ प्रोन्नति के प्रावधान में बदलाव किया जाएगा। शिक्षकों के कार्य अनुभव के आधार पर प्रोन्नति के लिए समय निर्धारित किया जाएगा। दोस्तों, ये है क्या नई नियमावली बनाई जा रही है, जिसमें इसमें लिखा गया है कि जिस भाषा में अधिक जनसंख्या होगी, अधिक संख्या वाले हैं, उसकी अर्हता अधिक होगी और जिस जो कम है, कम बोलने वाले हैं, उनकी अर्हता कम होगी। तो शायद ये एक नई नियमावली में परीक्षा टेट पास करने के बाद में एक परीक्षा लेंगे और इसमें लिखा गया है कि परीक्षा जो है हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषा में होंगे। और आपको एक और अपडेट है इसमें कि मिडिल स्कूल में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक के लिए पद सृजित किए गए हैं। तो ये एक अच्छी खबर है कि जो साथी हमारे सामाजिक विज्ञान में टेट पास किए हैं तो उनको एक मौका है। और दोस्तों, मैं भी पास किया हूँ तो मुझे भी एक मौका मिल सकता है। तो ये था आज का अपडेट। और देखिए, नियमावली कब बनती है, कितने दिनों में बनती है। दोस्तों, ये टेट की नियमावली नहीं है, टी टी पास अभ्यर्थी के लिए ये समाचार है, उन लोगों के लिए ये फ़ायदा पहुंचेगा। और टी टी के लिए 2019 में अभी तक उसका नोटिफिकेशन नहीं निकला है, उसके अलग से नियमावली बन रही है, वो नियमावली अभी तक नहीं मिली है और वो जल्द नियमावली बनने वाली है, तो मैं आप तक पहुंचाऊंगा। तो चलिए इस अपडेट के साथ आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।